अब बात करेंगे जहानावाद विधान सभाच्छेत्र की जहानावाद में भी साम चार बजे तक ही वोटिंग हुई अब बात करें किसका पलड़ा भारी दिख रहा है तो वहाँ पर बात करें तो कूल 15 प्रत्यासी जुनावी मैदान में हैं इसमें से क्रिश्ननदन पसाद वर्मा जो निकिस कैबिनेट में मिनिस्टर वे जेडिव के कैडिडेट हैं राजत की तरब से सुधाय यादव कूल 15 प्रत्यासी जाप के सुल्तान आहमद बसपा के मनोज और लोजपा की तरब से इंदु देवी हैं इंदु देवी लोजपा की तरब से जो प्रत्यासी हैं उस इलाके की ही रहने वाली हैं और कहीने कहीन लोजपा ने वहाँ अपने मिसन में लोजपा कामयाब हुई है और अच्छी वोट, जो है जो वोट पर्सेंट है कहीने कहीन ह taraf काटने में जो लोजपा कंदिट में सफल हो गई है। तो इसका खामियाजा अस्पश्ट तोर पर जेडिव कंडिडेट क्रिस नंदन प्रसाद वर्मा को उठाना पड़ा आज जब की वोटिंग का दौर समाप्त हो गया, अब जब चर्चा है जो जानकारी निकल करके सामने आ रही है, उसके अनुसार जहनावाज सीट भी जेडिव कंडिडेट को नुकसान जहिलना पड़ सकता है, क्योंकि जिस तरीके से वोट का डिवीजन हुआ है जिस तरीके से वोट लोजपा प्रत्यासी ने काट लिये हैं तो उसका सीधा नुकसान जो है जेडियू कैंडिडेट क्रिसनन्दन प्रसाद वर्मा को उठाना पड़ा है सुधाय यादव जो राजत के कैंडिडेट है 2015 के विधान सभा चुनाव में मुंद्रिका प्रसाद यादव चुनाव जीते थे लेकिन उनकी औसामिक निधन के बाद उनके बेटे सुधाय यादव को तेस्वी यादव ने उमिद्वार बनाया था और उप चुनाव में इनक तो इसका जो सिधा नुकसान हुआ है वो जेडिव कंडिडेट को हुआ है उक्रिसंदन प्रसाद वर्मा की सिती अच्छी नहीं कही जा सकती है राजत के बनिस्पत उनकी सिती कमजोर दिखी आज चुनाव जब वोटिंग समाप्त हो गया है उसके बाद भी अब यह चर्च आए कि कहीं न कहीं जेडिव यह सित लूज कर सकती है अधिक अप्डेट्स के लिए देखते रहें उच्पर ने सन नमस्कार